यारतों का CT scan वो कर दिया करते थे और डॉक्टर्स ने आखिर में आगे बोल दिया कि हमें इस इमार के बारे में नहीं पता कि आपका यो पेस्टेंटर वो जूट बोल रहा है लेकिन जब ये प्रोड़कों के पाइगा हूँ और मैं थैंक्फूल हो आप सभी लोगों का कि आपने मुझे यहां पर इंवाइट किया है और मैं इस प्रोड़क के बारे में डॉक्टर साब से और मेरे जीजे जीने मुझे इस प्रोड़क के बारे बताया था बिने गोतंच जहां भी जित्रे भी बड़े होस्पिटल हम गिन सकते हैं, उन सभी होस्पिटलों में, हमने मम्मी को दिखाया था, लेकिन पता नहीं लग पारा था, नियूरो की समस्याती, कि सिर में आवाजें गूंगती थी, जैसे जंगल में बंबीरियां बोलती है न, उपर की सीड्याँ बस्टी है, वैसी आवाज मम्मी के सिर में भी लगाता, वो आवाज थी लगजबग छे साल से, और अठबार में इसके लेक बार बार आते रहे, लेकिन टीट्मेंट का कहीं कोई जिगर नहीं था, कि इसका टीट्मेंट हो सकता है, marginal के लक्षन बताते थे कि शौरी में इससतरे की बिमारी आज उपज रही हैं। उसके लक्षन बता रहे थे लेकिन बिमारी क्या है या उसका इलाज क्या ऊसकता है इसके बारे में सही कोई जानकारी नहीं ती और लगबग एक महिना बीस दिन लगबग मदर को ये ट्रीटमेंट लेते हुए हुआ है दोस्तों टच्वूड मैं लगडी को छूना चाहूंगो इस बारे में मम्नी को लगबग 50% ज्यादा आराम आज है उस तरह तो आराम नहीं है अभी गैप बना है तो दो दोल्ड़ जो घफजाय है